सभी लोगों का। आज की कक्षा में आज हम लोग अपने विभिन्न यात्राओं के क्रम को पूर्ण करते हुए अपनी कक्षा जारी रखेंगे। मैंने आप सभी को बताया था पिछले दिनों कुछ पारिवारिक व्यथाओं के कारण से कक्षाएँ संपादित नहीं हो पा रही थी। बहरहाल आज हम लोग जिस विषय पे बात करने वाले हैं वो अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण विषय है। विषय की पराकाष्ठता कुछ इस तरीके से, क्योंकि इसका डिस्क्रिप्शन बहुत सारा हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपके जो सिलेबस में है, इस सिलेबस को हम लोग फॉलो करते हैं सामान्यतः बतौर योग छात्र। उनमें से एक तो कल मैंने आप सभी को बोला था, मतलब पिछली कक्षा में मैंने आप सभी को योग की परिभाषा से रूबरू कराया था। कुछ लोगों ने आप में से ये पूरा डेटाबेस भेजा है और कुछ लोगों का अभी मेरे पास जो जो परिभाषाएँ आपको भेजनी थी वो आप लोगों ने नहीं भेजा है। बहरहाल जो भी जब भी कोशिश करें तो
वो मम्मी पापा के साथ।
आप अपने कम से कम परिभाषाओं को भेज दें लिख के, जो मैंने आपको काम दिया था। आज शुरू करने वाले हम लोग योग के एम एंड ऑब्जेक्टिव के साथ में। क्या क्या योग का उद्देश्य है, क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स है, इस विषय में हम लोग अपनी चर्चा जारी रखेंगे और कोशिश ये करेंगे कि अच्छे तरीके से जो भी उद्देश्य हो और जो भी जो भी विषय होना चाहिए योग का, है ना, और क्या इसका ऑब्जेक्टिव डिसाइड किया गया था और क्या जो है वो इस समय है एट प्रेजेंट, तो इस विषय पे हम लोग अपनी चर्चा जारी रखेंगे। तो मैं शुरुआत करूँ इससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप लोग थोड़ा थोड़ा अपनी अंडरस्टैंडिंग इस विषय में मुझे बताइए कि आपके हिसाब से क्या ऑब्जेक्टिव होना चाहिए यदि योग को अगर हम देखते हैं एक थर्ड पर्सन होके, यदि हम लोग सब्जेक्ट से संबंधित नहीं है तो योग का क्या उद्देश्य होना चाहिए। ओवर टू यू ऑल. एक एक लाइन में बताइएगा, कोशिश कीजिएगा बिल्कुल शॉर्ट एंड प्रिसाइज हो सके। हेल्दी लाइफ स्टाइल, ठीक है, योग का एक उद्देश्य है हेल्दी लाइफ स्टाइल।
अरे वाह, हाँ, हाँ।
पहले तो उठ के बैठो, तुम सो के पढ़ाई कर रहे हो। हम्म, स्ट्रांग इम्यूनिटी योग का उद्देश्य, ठीक है। कोई और?
Sir spirituality.
यूनिक है, शानदार है। कोई और?
व्यक्ति को शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से स्वस्थ बनाए रखना योग का उद्देश्य है।
स्वास्थ्य यानी कि शारीरिक, आध्यात्मिक और अन्य चीजें तो एक प्रकार है, मूलतः स्वास्थ्य आपका मेन कीवर्ड है, ठीक है। हेल्थ हेल्थ हेल्थ, मैक्सिमम लोगों ने एक चीज दिखाई, हेल्थ। कोई और है जो थोड़ा इससे हेल्थ के अलावा कुछ अलग विषय में बात करें?
सर लिविंग लाइफ कॉन्शियसली, मतलब हम प्रेजेंट लाइफ में नहीं जीते हैं।
परफेक्ट है, अगेन फिलोसॉफिकल थॉट है, प्रेजेंट लाइफ, बट स्टिल ठीक है। योग हमें आपको मतलब एक प्रेजेंट में जीने की क्रियाविधि बताता है, है ना? एग्री करते हैं आप लोग?
कोई है इस बात से एग्री करता है जो योग आपको प्रेजेंट में जीने के लिए बाध्य करता है या बताता है कि आप अपने अपने जीवन को प्रेजेंट में जी जिंदा रखिए? कोई इस बात से इत्तेफाक रखता है?
जी सर।
हम्म, बताइए।
जी सर, ये सही है।
बताइए कहाँ से इत्तेफाक रखते हैं आप?
सर।
इत्तेफाक रखते का मतलब ये नहीं कि गणेश ने कह दिया कि हाँ वो ठीक कह रही है, रंजना जी ठीक कह रही है कि ये बात है। आप कौन है? <laughs> आप कुछ भी नहीं है। इत्तेफाक का मतलब बताइए कि हमारे ऋषियों ने कहीं इस बात को कोट किया है कि प्रेजेंट में जीवन जीना ही योग का मूल उद्देश्य है। आप कोई नहीं है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मेरी किसी बात का कोई आ, कोई मतलब नहीं है योग में, अनटिल अनलेस कि मैं किसी को कोट करते हुए ना बताऊँ कि भाई साहब मैंने नहीं, फलाने ने कहा है इस किताब में कि प्रेजेंट में जीने का, का ही नाम योग है, है ना, या इसका ये उद्देश्य हो सकता है।
नहीं।
उद्देश्य बताओ। बड़ा बड़ा गजब का ये प्रश्न है ना कि योग का उद्देश्य क्या है। और उद्देश्य देखिए, बिना उद्देश्य के एम, एम आप कह सकते हो, ऑब्जेक्टिव और एम में थोड़ा सा डिफरेंस है। ऑब्जेक्टिव जो है वो एक तरीके से किसी, आप एक कह लीजिए किसी छोटी सी वस्तु को,
सर न तस्य रोगो न जरा न मृत्यु योगाग्नि प्राप्तुं शरीरम।
हम्म, ये, ये कहाँ से ये सिद्ध कर रहा है कि ये प्रेजेंट में जीने को पोस्ट कर रहा है? बताया, श्लोक तो आपने ठीक पढ़ा, लेकिन ये प्रेजेंट में जीने को नहीं ना जस्टिफाई कर रहा है। श्लोक पढ़ना ठीक बात है, न जरा न रोगो न मृत्यु, है ना, न बुढ़ापा न रोग न मृत्यु।
Yes, sir.
हम्म, लेकिन ये हम्म,
सर सर योग आत्मा की शुद्धि भी करता है, ये भी कह सकते हैं।
भूतपूर्व बहुत शानदार है। आत्मा कब से अशुद्ध हुई? <laughs>
<laughs> अशुद्ध तो नहीं है पर जैसे पवित्र।
आत्मा शाश्वत, आत्मा शाश्वत है, वो शुद्धि और अशुद्धि के ग्राफ पे जज नहीं की जाती। जैसे सूरज की गर्मी को आप लंबाई के पैरामीटर से नहीं जज कर सकती ना। सूरज की गर्मी क्या किलोमीटर लंबी है? <laughs> कोई जस्टिफिकेशन है? आप बोलोगे ये क्या बात है, सूरज की गर्मी क्या किलो की है, ये क्या बात है? कोई बात नहीं है। सूरज की गर्मी कितने केल्विन या कैंडिला के हिसाब से ताप दे रही है, that is important. घड़ी क्या किलोमीटर चल गई आपकी, कोई जस्टिफिकेशन है इसका? वो तो समय के हिसाब से चलते हैं ना कि इतने घंटे चल गई, सुबह बारह बजे से अभी तक रात के आठ बजे तक आठ घंटे घड़ी चल गई, यानी ये इसका अ, एक जस्टिफिकेशन है। लेकिन मैं पूछूँगा कितने किलोमीटर चल गई या कितने अ, अ, कितने प्रकार से चल गई, वो सब नहीं डिफाइन किया जा सकता। वैसे आत्मा शुद्ध है, शाश्वत है, शुद्धता इसका कोई लेना देना नहीं, शाश्वत है वो, ईश्वर शाश्वत है, उसको नहीं जस्टिफाई कर सकते। बहरहाल
तो सर एक ये हो सकता है कि आत्मा को भगवान से कनेक्ट करने का एक माध्यम योग है।
सर
तो ये तो माध्यम हो गया ना, है उद्देश्य।
सर सर अ, इ- ईश्वर का मेल ही योग है और यह अनुभव द्वारा प्रयत्नशील लाइक उनको जाना जा सकता है। योग के द्वारा ही आप साधन करके साथ के उन्हें जान सकते हैं।
प्रश्न पे फिर आइए जरा, एक बार फिर वापसी आइए। ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों कर रहे हो योग, मुद्दा ये है।
सर श्रीमद् भगवत गीता में तो सर साफ साफ बताया गया है कि योग का
मन की चंचलता को दूर करती है सर।
खुद को जानने के लिए सर।
परंपरा, योग का उद्देश्य, हम क्यों योग करें, क्या हमको उससे बेनिफिट है, हमारे लाइफ में क्या इसका योग का प्रभाव है। ये तो सर वेद में, उपनिषद में, भगवत गीता में भी ये दिया हुआ है। यहाँ तक कि आचार्य श्री राम शर्मा ने भी कहा है कि योग जीवन जीने की कला है। तो सब जगह तो सर योग को तो बताया ही गया है कि आप योग से किस प्रकार स्वस्थ भी रह सकते हैं और अपना लाइफ स्टाइल चेंज कर सकते हैं। तो लाइफ स्टाइल में सर योग का तो बहुत बड़ा योगदान है।
ये एक बड़ी गजब की चीज देखिए, अगर इस समय आपके ईश्वर आपको सुन रहे होते, स्वयं महादेव अगर सुन रहे होते तो त्रिशूल निकाल के मार देते आप लोग को। <laughs> नहीं मार देते, बोलते बेवकूफ, सिर्फ स्वास्थ्य के चक्कर में जीवन जिए जा रहे हो तुम लोग। Health, healthy life style, healthy life style को दौड़ो, जिम करो, जिम ज्यादा अच्छी लाइफ स्टाइल दे देगा।
हाँ नहीं सर खुद।
हो सकता है कि अ, दौड़ोगे तो और ज्यादा, स्विमिंग करो, घुड़सवारी करो और तमाम तरीके के स्पोर्ट्स हैं उसमें पार्टिसिपेट करो दिन भर। अच्छा, योग तो एक घंटे कर रहे हो, दो चार आसन करो। उद्देश्य इसका ये है ही नहीं, है ना। मन के प्रशमन के उपाय को बताया गया कि मन का जो भी जो भी शंका समाधान है, ये इसका एक महोपनिषद में एक श्लोक आता है, मनः प्रशमनो उपायो योग इत्याभिधीयते करके। तो उसका मतलब है कि मन को प्रशमित करने का, लेकिन मन को प्रशमित ही क्यों करना है, मन को चलने दो। मुद्दा ये है, योग का उद्देश्य ये होना चाहिए, जो एक शाश्वत उद्देश्य है वो है ब्रह्म की प्राप्ति। ए टू जेड, ए से लेके जेड तक उद्देश्य क्या है किसी भी प्रकार के योग का। और जब मैं योग बोल रहा हूं तो मेरा योग कई शाखाओं में बटा हुआ है, मेरे द्वारा बोला गया योग, लेकिन आपका योग सिर्फ एक योग पे केंद्रित है जो पतंजलि ने कह रखा है। आप जरा सा और अपने आप को विशालता में खुद को बांटिए, कोशिश कीजिए कि आप भक्ति योग की बात कर रहे हैं। भक्ति योग का उद्देश्य स्वास्थ्य है क्या? कहीं से भी स्वास्थ्य है भक्ति योग का उद्देश्य? किसी भी भक्त की बात बताओ मुझे जो ये चाहता हो कि प्रभु मैं आपकी भक्ति कर रहा हूं ताकि मैं ठीक रहूं। कभी जाके हनुमान जी से ये मांगा है कि प्रभु मेरे को बस स्वास्थ्य चाहिए? हालांकि स्वास्थ्य के अच्छे देवता है हनुमान जी माने जाते हैं। गणेश जी से कभी सरस्वती माता से जाके बोला है कि मेरे को सिर्फ मेरा गला ठीक रखना, इसके अलावा बाकी चाहे तो लिवर में कैंसर दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। स्वास्थ्य उद्देश्य ही नहीं है योग का। हर प्रकार के योग का। तंत्र योगियों का उद्देश्य क्या है? तंत्र योगियों का उद्देश्य सिर्फ किसी को परेशान करना है क्या, कि जाओ मैंने तुम पे मंत्र फूंक दिया, जाओ ओम फट स्वाहा, खत्म कहानी तुम्हारी। हाँ, तंत्र योगियों का ये उद्देश्य है। या मंत्र योगियों का ये उद्देश्य है कहीं से भी कि आपको किसी मंत्र से, सबका उद्देश्य एंड ऑफ द पॉइंट आप देखोगे, जैसे हर एक व्यक्ति जो यात्रा कर रहा है वो ब्रह्म के तरफ ही अग्रसर है।
वैदिक सिद्धांतों के अनुसार आपके उसमें योग के नेट सिलेबस में ये भी है, एक सिद्धांत है, थियरी है कि वेदों में योग कैसे कैसे वर्णित है। आज वो भी उस विषय में भी हम लोग वार्ता जारी रखेंगे, परंतु उसके पहले हम लोग थोड़ा उद्देश्य को और जस्टिफाई करते हैं। हर प्रकार के उद्देश्य, हर प्रकार के योग का मेजर आठ प्रकार का उद्देश्य है, ये आठ प्रकार का योग है जो प्राचीनता को प्राप्त किए हुए है, और आठ प्रकार का मॉडर्न योग है। कुल सोलह प्रकार हम लोग इस समय वैश्विक परिवेश में पढ़ते पढ़ाते हैं। चलो एक एक पहले प्राचीन योग को बताओ। अष्टांग योग, हठ योग, लय योग, मंत्र योग, राजयोग, बाकी ऐसे बताओ, आठ योग बताओ, कोशिश करो।
भक्ति योग।
भक्ति योग,
ज्ञान योग, मंत्र योग,
एक एक करके, एक एक आदमी, चलो मैं यहाँ टाइप करता हूँ आपके चैट बॉक्स में।
ज्ञान योग,
एक मिनट, भक्ति योग, भक्ति योग, सॉरी, ज्ञान योग, बाकी दूसरा कोई बताएगा?
ज्ञान योग,
ज्ञान योग,
कर्म योग,
कर्म योग
कर्म योग, ठीक है,
कर्म योग,
हठ योग।
लय योग,
लय योग,
राजयोग,
योग, राजयोग, हठ योग,
भक्ति योग।
मंत्र योग, लय योग, हठ योग, राजयोग, कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग।
भक्ति योग नहीं हुआ, भक्ति योग, भक्ति ज्ञान,
पाँच तीन तीन छह सात।
मंत्र योग सर मंत्र योग।
योग,
सर मंत्र योग हो गया, राजयोग हो गया, हठ योग हो गया, भक्ति योग हो गया, ज्ञान योग हो गया, तंत्र योग
मतलब सात हो गया। एक और बताइए,
कर्म।
राजयोग हो गया, कर्म योग, लय योग, नाद योग हो गया।
एक और।
अष्टांग योग, लय योग, मंत्र योग, हठ योग, राज योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, कर्म योग, नाद योग।
हम्म, नाद योग,
हाँ।
चलो ये नाद योग नहीं है, नाद योग मेन स्ट्रीम का योग नहीं है। मेन स्ट्रीम आपके सामने लिखी पड़ी है। चार प्रकार को गीता में बताया गया, कुछ प्रकार को कुछ लोग अष्टांग को हटका ही पार्ट मानते हैं, लेकिन मीनवाइल हम इसे एज अ क्लासिकल हिस्से में अगर बांटें तो हमें कुछ ये शाखाएँ मिल सकती हैं जिसका सबका अपना अपना वर्णन है। भक्ति में भक्तों के प्रकार बताए गए, भक्ति का भी प्रकार बताया गया। बहुत आप लोग इस बात से परिचित हैं, नवधा भक्ति का प्रकार जो है आप जानते हैं। ज्ञान योग जो है वो ईश्वर के विषय में जानने की जितनी भी विरक्तता है, जितना भी प्रकार है, वो सब ज्ञान योग के तहत आता है। पूरा का पूरा उपनिषद इसी बात पे डिपेंडेंट है कि आप ज्ञान योग के तहत अपने अपने ज्ञान को लेके चले। सारा का सारा वेद जो है, सारा का सारा पुराण, ये सब का सब जो है वो ज्ञान योग के आधार पे है केंद्रित।
पेट ले।
कर्म योग का सबसे बेहतरीन जो तरीका है, आप लोग म्यूट रखिए तो मैं आप लोग को म्यूट कर दूँगा। दिव्या पांचाल जी,
नहीं अकेला।
मैं इनको रिमूव कर देता हूँ। हम्म, तो <clears throat> क्या कह रहा था मैं, सॉरी, मन योग के विषय में हम लोग बात कर रहे थे कि कई प्रकार का, जैसे ज्ञान योग है, जो कर्म योग है, कर्म योग का सबसे बेहतरीन वर्णन आता है आपकी गीता में। गीता पुस्तक ने बहुत सारी बातें बताई। हालाँकि ये भी प्रश्न एक आता है कि गीता में कौन सा योग सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। अभी हम लोग गए हुए थे जो ये दिल्ली में ट्रेड फेयर होता है, बुक फेयर होता है, तो वहाँ पे गीता सोसाइटी करके उन लोगों ने ये एक ऑनलाइन वहाँ पे एक ऑफलाइन पेपर रखा हुआ था कि आप जाओगे तो आपको you must have to participate और उसके बाद वो आपको कुछ सर्टिफिकेट्स वगैरह ऐसा देंगे। तो उन्होंने ये प्रश्न पूछा था अपने उस उस क्वेश्चन पेपर में कि गीता के अनुसार सबसे महत्वपूर्ण और सबसे शानदार योग कौन सा है? तो उनके अनुसार ज्ञान योग है। हालाँकि चारों योग जस्टिफाई किया जा सकता है कि चारों योग उसमें जो गीता में वर्णित है उनका अपना अपना महत्व है, बट मीनवाइल ज्ञान योग कर्म योग को ज्यादा महत्व दिया गया है।
कर्म योग को ज़्यादा बताया गया इससे।
कर्म योग को भी बताया गया है, लेकिन मीनवाइल ज्ञान योग के विषय, भक्ति योग के विषय में, कर्म योग के विषय में, इन सब का भी थोड़ा थोड़ा वर्णन उसमें देखने को मिलता है। अब बात आती है लय योग का। लय योग एकमात्र ऐसा योग है जिसके तहत नाद हो गया, नाद अनुसंधान हो गया, सारी चीजें इसी के तहत आती हैं। ठीक है, ये सब इसका लय योग का इंटीग्रल पार्ट है। जैसे आप ओंकार जो शब्द है, ओंकार जो ध्वनि है, वो भी लय योग का इंटीग्रल पार्ट है। तो मीनवाइल उपनिषद के बहुत बड़े हिस्से को अगर हम पढ़ते हैं तो वो भी लय योग के तहत आता है। फिर बात आती है मंत्र योग की। मंत्र योग के सोलह प्रकारों का वर्णन किया जाता है। मंत्र योग भी अपने आप में बड़ा विशद विशाल योग का पूरा अनुक्रम फॉलो करता है और उसमें यह है कि आप मंत्रों की साधना करते हुए धीरे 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 ईश्वर तक पहुँच जाते हैं। और बात अष्टांग योग की आती है। अष्टांग योग का भी जो अंतिम पड़ाव है वो समाधि ही है। अब आपको ये सोचना होगा कि आप किस प्रकार से अपने उद्देश्य को डिफाइन करते हैं और आप सोचिए कि आप कितने गलत हैं। आप सिर्फ एक चीज को फॉलो किए जा रहे हैं। अभी अभी जो हम लोगों ने ऑनलाइन अभी आप लोगों से पूछा तो आप सभी लोग इस बात से एग्री कर रहे थे, स्वास्थ्य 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 एकमात्र उद्देश्य। अगर आपका उद्देश्य ही गलत होगा, जैसे आपसे पूछा जाए कि आपको कहाँ जाना है और आप बता रहे हो आपको जाना है दिल्ली और आप बता रहे हो कि मेरे को तो जाना है, मान लो आप दक्षिण भारत से निकलते हो, कन्याकुमारी से निकलते हो और आपसे पूछा गया कहाँ जाना है, आपको आना, एक्चुअली आपको दिल्ली आना है, लेकिन आपकी आप बता रहे हो कि सर मेरे को तो रामेश्वरम जाना है, मेरे को तो केरला जाना है। मतलब उद्देश्य ही बहुत गलत दिशा में है। तो जब तक उद्देश्य गलत दिशा में रहेगा तब तक आपकी यात्रा जो है वो पूरी नहीं की जा सकती। और ये आपसे अपेक्षा भी नहीं की जा रही है कि आप स्वयं को ब्रह्म में जाके मिला दीजिए या आ, किसी को सहाय, किसी की हेल्प कीजिए कि वो ब्रह्म में जाके मिल जाए। हर व्यक्ति का अपना ईश्वर है, जो जिस जिस भी ईश्वर में भरोसा रखता है या जिस भी ब्रह्म में भरोसा रखता है उसमें चला जाए। Meanwhile end of the point, सारे धर्मों की एक बात जो बहुत शानदार है, मैंने लगभग लगभग बहुत सारे धर्मों की किताब पढ़ी है, जिंद अवेस्ता तक पढ़ी है। जिंद अवेस्ता को कोई नहीं जानता होगा, पारसियों का बड़ा शानदार ग्रंथ है, वो भी पढ़ी है। कुल मिला के उन सब में एक चीज है कि जितने भी ईश्वरों का वर्णन हमारे ब्रह्मांड में वर्णित है वो सब एक एक लेयर तक ही सीमित है, उसके पार कोई है।
हाँ।
हे प्रभु, इसीलिए मैं आप लोग को म्यूट रखता हूँ। रुकिए जरा, मैं आप लोग के अधिकार को सीमित कर दूं। चलिए, अब आपका अधिकार सीमित है। तो कहने का मतलब ये है कि जब भी हम ईश्वर की बात करते हैं, जब भी हम देखते हैं कि आ, कैसे कैसे हमें अपने उद्देश्य को जस्टिफाई करना है, तो हमें ईश्वरत्व की तरफ दिखता है। और ईश्वरत्व की एक एक सीमा निर्धारित कर रखी है कि कोई गणेश जी तक सीमित है, कोई उनके पिताजी यानी शंकर भगवान तक सीमित है, है ना। लेकिन हर व्यक्ति की एक सीमा है कुल, और उसके पार भी एक पर ब्रह्म है जिसका वर्णन स्वयं वेद भी करते हैं, इस्लाम भी करता है, ईसाइयत भी करती है, या सिखिज्म भी करता है। सिखिज्म तो बहुत नया धर्म है। ऐसे बहुत सारे धर्म हैं, तकरीबन छत्तीस सौ से ज्यादा धर्म है पूरे विश्व में जो इस बात को स्वीकार करते हैं कि एक पर ब्रह्म है। यानी पर ब्रह्म की यूनिफिकेशन में एक बात तय है कि एक ब्रह्म है जिससे हम सभी को मिलना है। अब बात आती है कि आपका क्या रोल है, आपका उद्देश्य क्या है, बतौर योगा टीचर आपका क्या उद्देश्य है। तो आपका उद्देश्य सिर्फ मील का पत्थर बने रहना है, अनटिल अनलेस अगर आप खुद यात्रा करना चाहें तो most welcome in the field. अगर आप चाहते हो कि आप ईश्वर से मिलो तो हिमालय आपकी राह देख रहा है। उत्तराखंड ऋषिकेश को पार कीजिए, हिमालय वहीं से शुरू हो जाएगा। जहां तक जा सकते हो जाओ, बहुत सारे अच्छे अच्छे लोगों से मिल सकते हो मिलो, कोशिश करो आप। लेकिन यदि नहीं जाना चाहते हो तो मील के पत्थर तो हो ही। मील का पत्थर कैसा, जैसे आपको दिल्ली आना है और मील के एक माइल स्टोन है जिसके ऊपर लिखा हुआ है कि दिल्ली यहाँ से बावन किलोमीटर दूर है। अब उस बावन किलोमीटर की जो यात्रा है ना, वो मील का पत्थर ज्यादा कुछ नहीं जानता, उसे सिर्फ इतना पता है कि बावन किलोमीटर दूर है। वैसे ही आप हो, आप भी एक मील के पत्थर समान हो, बिल्कुल गायब, दिमाग में कुछ भी नहीं है। इतना पता है कि यहाँ से समाधि आठ आठ अंगों को फॉलो करके जा सकती है और मैं आसन प्राणायाम तक एक्सपर्ट हूँ। उसके बाद वाले के लिए आगे जाओ, किसी गुरुजी को पकड़ लो, मेरी सीमाएं तय हैं। यानी हम सिर्फ यहाँ तक आपको लेके जा सकते हैं सर। अगर मान लो आपसे कोई मिल जाए, फॉर एग्जाम्पल इस समय, चलो सारी बातें छोड़ो, मैं आपसे पूछूं कि मान लो कि रणधीर जी को जाना है, ईश्वर को जानना है, पर ब्रह्म से एकाकार होना है, या एक सिद्धि अणिमा गरिमा लघिमा महिमा, कोई भी एक सिद्धि अष्ट सिद्धियों में से, नौ सिद्धियों में से, अष्ट सिद्धियों में से नौ क्या, आठों सिद्धियों में से कोई एक सिद्धि प्राप्त करनी है, और ये कौन दिला सकता है? जाहिर सी बात है योगा, योग गुरु ही दिला सकते हैं, क्योंकि ये योग का ही पार्ट है। अब किस योग गुरु के पास जाओगे? भारत में हजारों लाखों योग गुरु हैं और आप ही जैसे हैं जिन सबका उद्देश्य एकमात्र उद्देश्य है स्वास्थ्य लाभ। बहुत यदा कदा आपको रेयर ऑफ the rarest कोई मिलेगा जो ये आपको अणिमा गरिमा लघिमा सिद्धि से रूबरू करा सके, परिचय करा सके। आप क्यों नहीं करा सकते? क्योंकि आपका उद्देश्य ही वो नहीं है। तो हमें सबसे पहले अपने उद्देश्य को, अपने तीनों प्रकार के तापों को, अपने तीनों प्रकार के सिस्टम को कंट्रोल करना होगा। और ये तीन प्रकार का ताप कौन है? योग के उद्देश्य में सबसे शानदार बात गोरक्ष संहिता इस बात को प्रतिबिंबित करती है। गोरक्ष संहिता का एक एक अर्थ आपको लिखना चाहिए। लिखिए, लिखिए, वेद रूपी कल्प वृक्ष से, वेद रूपी कल्प वृक्ष से, हालांकि ये एक, एक पूरी श्लोक की लाइन है, द्विज सेवित शाखस्य श्रुति कस्पतरोः फलम शमन भाव तापस्य योगम भजतम सतात्मा, ये है। लिखिए, आपको लिखना होगा, वेद रूपी कल्प वृक्ष से प्राप्त फल के रूप में, प्राप्त फल के रूप में योग शास्त्र अवतरित है या योग शास्त्र उद्गृत है, योग शास्त्र अवतरित है।
मेरा चेहरा बड़ा अजीब लग रहा है ना बिना दाढ़ी मूछ के, है ना? <laughs> क्या करोगे, लेकिन पारिवारिक जिम्मेदारियां हैं, अब योग का भी नियम फॉलो करना है, और बहरहाल चलिए चलते रहते हैं। मैं तो खुद को ही नहीं देख पा रहा हूँ, क्या करेंगे लेकिन मीनवेल चलिए आगे लिखते हैं, अवतारित हैं। इस योग शास्त्र के, इस योग शास्त्र के सेवन से, इस योग शास्त्र के सेवन से, आज तो फिर भी ठीक दिख रहा है, सैटरडे संडे को तो देखने लायक भी नहीं था। <laughs> इस योग शास्त्र के सेवन से संसार के तीनों प्रकार का ताप, संसार के तीनों प्रकार का ताप समाप्त हो जाता है, समाप्त हो जाता है। और जब भी तीन की बात आए तो सत रज तम जो है वो प्रमुखता से अपना रोल अदा करता है, ये बात याद रखिएगा। जब भी तीन शब्द आए तो मैक्सिमम टाइम में योग में सतरज तम की ही बात हो रही हो, क्योंकि ये नेटिवली योग का शब्द नहीं है, ये नेटिवली सांख्य का शब्द है, परंतु नेटिव है सांख्य का। ये सतरज तम जो सिद्धांत है, है ना, जैसे वात पित्त कफ जो है वो नेटिव किसका है? आयुर्वेद का है। वात पित्त कफ जो है अगर त्रि रोग, रोग से संबंधित सिद्धांत आता है तो वो नेटिव है आयुर्वेद शास्त्र का। आयुर्वेद, जरा सा आप लोग को अनम्यूट करूं मैं, कोशिश कीजिए कि आप लोग म्यूट रहें, है ना। बताइए जरा मेरे को कोई कि आयुर्वेद किस किस वेद का उपवेद है? एनीवन? आयुर्वेद किस अथर् अथर्ववेद का है?
अथर्व अथर्ववेद।
चलो,
सर यजुर।
ऋग्वेद का उपवेद कौन सा है?
सर धनुर्वेद।
और यजुर्वेद का? चलिए आज हम लोग अभी अभी ये ना मीटिंग चालीस मिनट में फिनिश हो जाएगी ये वाली कक्षा, तो चालीस मिनट के अंदर तक उद्देश्य और, और बाकी चीज़ों को डन कर लेते हैं। तो नेक्स्ट चालीस मिनट में फिर मैं आपको लिंक शेयर करूंगा, वापस इसे ज्वाइन कीजिएगा, तो हम उसमें वेदों में योग पढ़ेंगे आज, ठीक है। आज हमें वेद और उपनिषद को टच कर लेना है। चलिए आगे लिखते हैं, एक अगला और लिखिए, ऐसे ही गोरक्ष संहिता के पैरेलल एक पुस्तक चलती है शिव संहिता, उसमें लिखिए यस्मिन ज्ञाते सर्वमिदम, एक एक श्लोक श्लोक लिखिए, यस्मिन ज्ञाते सर्वमिदं ज्ञातं भवति निश्चितम, सर्वमिदं ज्ञातं भवति निश्चितम, तस्मिन् परिश्रमः कार्यः, तस्मिन् परिश्रम कार्यः, परिश्रम कार्यः किमन्य, किमन्यत् च आधा च छास्य भावितम, छास्य भावितम, छास्य भावितम। मैं आपको एक पुस्तक दिखाता हूँ, एक मिनट रुकना।
ये इस तरीके की जो किताबें मिलती है ना रोड पे, ठीक है, दो बाई दो वाली जो किताबें होती हैं इतनी बड़ी सी, इन किताबों को कभी भूल से भी मत खरीदना, ये सारे अर्थ का अनर्थ कर देंगे, ठीक है। ये ना तो इस पुस्तक में मैं ऐसे रिकॉर्डेड लाइन पे नहीं दिखा सकता कि कहाँ से प्रकाशित है, बट मीन वाइल फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस पुस्तक में I S B N number ना हो, कृपया करके ऐसी पुस्तकों से दो हाथ की दूरी बना के रखिए, ठीक है। सारे अर्थ का अनर्थ कर देते हैं ये। ऐसी किताबें आप भी छाप सकते हो, ठीक है। इन किताबों से दूरी आई।
सर एक बार सर एक बार वापस रिपीट करेंगे श्लोक।
हाँ, श्लोक वापस रिपीट करता हूँ। देखिए, यस्मिन ज्ञाते सर्वमिदं ज्ञातं भवति निश्चितम तस्मिन परिश्रमः कार्य किमंशस्य भाविताम। किमंशस्य भाविताम तात्पर्य ये है कि जिसके जानने से यह संसार ज्ञातव्य होता है, यानी जिस ब्रह्म को जानते जानने के बाद यह संसार जाना जा सकता है, यह संसार बहुत छोटी चीज है, जाना जा सकता है, ऐसे योग शास्त्र को जानने के लिए परिश्रम कीजिए। यानी योग शास्त्र अगर आप जान जाएँगे तो इस संसार को जान जाएँगे। कवि ये कहना चाहता है लेखक इसमें कि ऐसे योग शास्त्र को जानने के लिए परिश्रम करना चाहिए जिसके जानने से यह संस्कार, यह संसार जानने योग्य हो जाता है, और फिर, और फिर अन्य शास्त्रों का कोई प्रयोजन नहीं रहता। अन्य शास्त्रों का कोई प्रयोजन नहीं। और ये लाइन बड़ी डिफेक्टिव लाइंस है, इस पे अगेन बड़ा शास्त्रीय विवेचन किया जा सकता है कि शिव संहिता क्या ऐसी पुस्तक है जो सांसारिकता को प्रमोट कर रही है? क्या शिव संहिता ऐसी पुस्तक है जो वेदों के द्वारा उद्गृत ज्ञान, जिसमें ये कहा गया है कि संसार को जानने की कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ ब्रह्म को जानिए, क्या उससे ये उद्देश्य को न, अलग दिशा में प्रेषित कर रही है? ये ठीक वैसा ही सिद्धांत है जैसे कार्ल मार्क्स ने कहा था, मैंने आपको उस दिन बताया था, कार्ल मार्क्स का एक सिद्धांत बड़ा फेमस है कि हमेशा समाज दो हिस्सों में बंटता है, अमीर वर्ग और गरीब वर्ग, बाकी कोई बंटवारा नहीं है। और अमीर वर्ग अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स हमेशा गरीबों का दोहन करता है। ये सिद्धांत उनका बिल्कुल फिट एंड फाइन है और इस बात को कुछ लोग मानते भी हैं। कुछ लोग में जैसे रूस है जो पहले यूएसएसआर था, ऐसे ही नॉर्थ कोरिया है, ऐसे ही चीन नाम का एक देश है। ये लोग मानते हैं कि अमीर वर्ग जो है वो गरीबों का शोषण करता है और फिर ये कार्ल मार्क्स के सिद्धांतों पे अपने देश को बनाते हैं। परंतु ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस बात को नहीं मानते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है। और इस कार्ल मार्क्स के सिद्धांत को मानते हुए यू यूएसएसआर यानी रशिया जो है वो बहुत बड़ी मिलिट्री पावर भी है, चाइना बहुत बड़ी इकोनॉमी भी है, यानी वो भी सही है। और जो लोग कहते हैं कि ये बात सही नहीं है वो भी सही है। अमेरिका भी इन दोनों चीजों में बहुत आगे है।
है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हर एक व्यक्ति का अपना दृष्टिकोण हो सकता है। सांसारिकता शिव संहिता कहती है कि आप योग शास्त्र जान लो तो संसार जान जाओगे, संसार जा जाओगे तो आप विरक्त हो जाओगे, क्योंकि संसार बड़ा झूठा है, निहायती बेकार चीज है। संसार में कुछ ऐसा है नहीं जिसको जानने लायक है, इसलिए आप फिर वापस ब्रह्म की तरफ चले जाओगे। यानी इनडायरेक्टली ये भी ब्रह्म को प्रमोट कर रहा है, बट वाया संसार हो गया। जैसे आपने थ्री इडियट मूवी में देखा है ना, वो बोलता है कि हाँ एयरपोर्ट तो जाऊंगा लेकिन वाया होटल होके। देखा आपने? वो बोलता है जब प्लेन लैंड होती है तो बोलता है हाँ हाँ एयरपोर्ट तो जाना है पाजी, लेकिन वाया होटल होके ले लो जरा, इंपीरियल कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग होके ले लो जरा। ठीक वैसे ही शिव संहिता ये बात कहती है कि ब्रह्म की तरफ जाया जाएगा लेकिन वाया ईश्वर, वाया संसार होते हुए, और संसार को जब आप जान जाएंगे तो फिर ऐसा कोई चीज नहीं रहेगा जो आपको लगेगा कि इस चीज को जानना चाहिए, क्योंकि संसार जगत सत, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, जगत जो है वो मिथ्या है। और ये लाइन शंकराचार्य की है। शंकराचार्य ने इस बात को स्वीकार किया कि ब्रह्म ही सत्य है, ये पूरा संसार मिथ्या है, झूठा है, नकारा जिसको बोलते हैं, है ना। तो संसार की तरफ जाने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए धीरे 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 व्यक्ति अलग दिशा में प्रवेश कर जाता है। ऐसे ही पतंजलि ने अपने अपने उद्देश्य को परिमार्जित किया है, उन्होंने भी इस बात को स्वीकार किया है कि समाधि ही जो ईश्वर की तरफ प्रमोट करेगी उसी की तरफ आप जाइए, समाधि प्राप्त कीजिए और ईश्वरत्व में पहुंच जाइए। ऐसे ही सारे हठ योग के ग्रंथों ने स्वीकार किया है कि आपको धीरे धीरे किसी अन्य मार्ग में जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। Meanwhile end of the point, आपको ठीक आप वैसे ही मिल जाओगे। हठ योग के ग्रंथ इस बात को स्वीकार करते हैं कि आप ठीक वैसे ही मिल जाएंगे ब्रह्म से जैसे एक बूंद जाके समुद्र से मिल जाती है, सागर से मिल जाती है। तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ प्रयास करना है नदी की भांति जो तैरते तैरते मतलब बहते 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 जाती है और अथाह सागर में मिल जाती है और फिर ईश्वरत्व। तो उद्देश्य क्या रहा? उद्देश्य बड़ा पायस है, बड़ा पवित्र है, और वो उद्देश्य सिर्फ ये है कि ब्रह्म की प्राप्ति। ठीक है, अब सबका उद्देश्य क्लियर है। आगे से कभी स्वास्थ्य मत बताना, स्वास्थ्य तो बाई प्रोडक्ट है। जैसे आप ये सरसों जब डालते हैं ना, सरसों आपने देखा कभी सरसों से तेल निकलते हुए कभी देखे हो? सरसों जब डालते हैं छोटे छोटे दाने को तो तेल एक तरफ से निकल जाता है, लेकिन बहुत सारी चीजें भी निकलती हैं जो उसका बाई प्रोडक्ट है। आपने कभी गन्ने को, गन्ने का जूस देखा है? गन्ने का जूस निकलते हुए दस रुपए का मिलता है अभी तो। उसे क्या करते हैं, जब गन्ने को डालते हैं तो जूस बाहर, चलो गन्ना छोड़ो, मौसमी तो देखा ही होगा, मौसमी का जूस जब निकलता है तो जूस आपके काम की चीज है, लेकिन कुछ ऐसा भी है जो बाहर निकल रहा है बाई प्रोडक्ट। वैसे ही ये स्वास्थ्य है योग का।
एक्चुअली आपको चाहिए क्या, आपका उद्देश्य क्या है? जूस पीना। और आप लोग किधर फोकस किए हुए हो? वो मौसमी का जो निकल के छिलका फेंक दिया जाता है ना, आप कह रहे हो कि नहीं नहीं सर मुझे तो वही चाहिए। क्या आप जानवर हो? गाय भैंस हो? गाय भैंस के लिए वो जूस किसी काम का नहीं है। गाय भैंस को तो वो जो एक्स्ट्रा बाई प्रोडक्ट निकल के बाहर आ रहा है वही अच्छी लगे, वही चीजें अच्छी लगेंगी ना। तो आपका भी बिल्कुल माहौल इस समय गाय भैंसों जैसा है। आपको भी क्या लगता है कि मुझे तो वो छिलका चाहिए जो किसी काम का नहीं है, है ना। तो कोशिश कीजिए कि अपने मेन स्ट्रीम में आ जाए, और आपकी मेन स्ट्रीम ब्रह्म की तरफ आपको अग्रेषित करने में ही है। ठीक है, चलिए अब ये दस मिनट में मीटिंग समाप्त होने का संदेश आ गया। इतने में हम लोग एक लाइन और कंप्लीट कर लेंगे, वो है योग का महत्व। वापस मैं आप लोग को एक नई मीटिंग शुरू करके और वापस शेयर कर दूंगा, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, आज जूम कुछ इशू कर रहा था, चालीस चालीस मिनट वाले से मैंने काम चला दिया। योग का महत्व, बात आती है कि योग का क्या महत्व है। अब चलो थोड़ा सा महत्व के विषय में बता दो फटाफट, क्या है महत्व आपके हिसाब से, बताइए।
स्ट्रेस को रिड्यूस करना।
हम्म, स्ट्रेस, ये वापस स्वास्थ्य पे आ गया मामला। योग का क्या महत्व है?
सर योग का महत्व यह है कि योग करने से ना हम अपने मतलब खुद को जान जाएंगे, अपने अंदर को जानने के लिए योग करना जरूरी है। तो एक तो ये महत्व है कि अ, योग करेंगे तो खुद को पता चलेगा कि हमारे अंदर क्या है क्या नहीं।
हम्म, और
सर ब्रह्म प्राप्ति का मार्ग पता चल जाएगा कि उनको कैसे प्राप्त करना है।
पतंजलि किसी को याद है? पतंजलि किसी को याद है थोड़ा?
यस।
योगश्चित्त वृत्ति निरोध है।
नहीं नहीं नहीं, चौदह नंबर पे आइए। पतंजलि को चौदहवें नंबर पे लेके आइए। कोई है जो बहुत तीव्र नकल मारने में एक्सपर्ट हो?
सर वशीकार वो वशीकार वैराग्य।
नहीं, और कोशिश करो।
सर दृढ़ता।
हम्म, ठीक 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 आ रही।
सर अब- अभ्यास और वैराग्य में दृढ़ता।
हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, अर्थ तो ठीक जा रही हो, संस्कृत में बोलो।
सर संस्कृत में नहीं।
अभ्यास वैराग्य तन्निरोध है।
ना ना ना, स तु दीर्घकाल, बोलो बोलो।
हाँ सर स तो दीर्घ काले।
दृष्टा दृष्टानुसर्गिक विषयक विस्तृष्णा वृत्ति कारतव्य वैराग्यम।
स तु दीर्घकाल निरंतर
भूमि, दृढ़ भूमि, हाँ
नैरन्तर्य सत्कारासेवितो दृढ़भूमि।
बराबर। यानी कि दीर्घकाल तक इस इस साधना का, जो भी साधना आपको पतंजलि बता रहे हैं उसके अभ्यास के कारण से श्रद्धा के साथ अगर आप करते हैं तो ये इस मतलब ये जो है ये अटूट साधना है और ये आपको दृढ़ता की तरफ अग्रेषित कर देती है।
हाँ।
ये इसका एक बड़ा शानदार जो महत्व है वो प्रदर्शित होता है। और योग, जब आप योग पढ़ते हैं ना तो योग को सिर्फ इसमें नहीं बांध सकते हैं। योग के बहुत सारे बहुत सारे खंडों को उपनिषदों में बताया गया, उसके महत्व को बताया गया कि कहाँ कहाँ से किस किस तरीके से आप योग के विषय में जान सकते हैं। अब इसको मैं एक सिंपल स्टैटिक तरीके से अगर बताऊँ तो आप सिर्फ योग एक राउंड में लिखिए, योग का महत्व, एक गोला बना लीजिए और उसकी कई सारी तीरें ऐसे निकाल दीजिए। एक गोला बनाइए और उसमें लिखिए योग का महत्व और उससे कई सारी तीर निकाल दीजिए, ठीक है। और होमवर्क आपका यही रहेगा कि आप इस पे कम से कम जो जो मैं आपको बताऊंगा उस पे ज़्यादा नहीं, पचास पचास लाइन लिख के लाइएगा संस्कृत के श्लोकों के साथ में। पचास लाइन में कम से कम बीस लाइन या दस लाइन संस्कृत का श्लोक हो, ढूंढिए, ढूंढ के निकालिए और रट्टा मारिए। रट्टा मारना कोई बुरी बात नहीं होती है, ऐसा फिल्मों पे आप मत जाइए, ठीक है। संस्कृत के श्लोक रट्टा मारने से ही काम में आपके समझ में आएंगे, क्योंकि ऐसे संस्कृत आपने पढ़ा ही नहीं है। चलिए, सबसे पहला जो है वो है आध्यात्मिक महत्व। योग का एक महत्व है आध्यात्मिक, स्पिरिचुअल फेलोशिप कह सकते हैं, स्पिरिचुअल प्रॉफिट कह सकते हो, इम्पोर्टेंस कह सकते हो, आध्यात्मिक महत्व। आध्यात्म के बाद मेरी अपनी फिलोसॉफी में समाज आता है, स्पिरिचुअलिटी, सामाजिक महत्व, सोशल इम्पोर्टेंस। समाज जो है वो परिवार से शुरू होता है, तो पारिवारिक महत्व भी इम्पोर्टेंट है। फैमिली, पारिवारिक महत्व, ठीक है। उसके बाद है परिवार में आप आते हैं तो आपका नैतिक और चारित्रिक अपग्रेडेशन होना चाहिए, तो नैतिक महत्व और चारित्रिक महत्व भी बड़ा महत्वपूर्ण है, ठीक। इतने में आपका कार्यक्रम जो है वो पूर्ण हो जाएगा, ठीक। एक और जो चीज आपके लिए रह जाती है वो जैसे मनसा वाचा कर्मणा में जब हम जाते हैं तो ये भी यानी कि मानसिक महत्व भी एक छोटा महत्व आपके लिए इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो पारिवारिक हो गया, सामाजिक हो गया, चारित्रिक हो गया, नैतिक हो गया, मानसिक हो गया, ये सारे के सारे महत्व हैं जो आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं योग के थ्रू। अब इसके कई, अब इन ये जो मैंने आपको पैरामीटर दिए ना, इन पैरामीटर पे कोई भी योग उठा के रख लो तो सबका सब जस्टिफाई किया जा सकता है। भक्ति योग का पैरामीटर उठा के रख लो, क्या भक्ति योग का सबसे बेहतरीन प्रभाव किस पे पड़ेगा, कौन से वाले पे, कोई बताएगा जो मैंने आपको लिखवाया अभी? मालूम?
आध्यात्मिक।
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 बहुत बढ़िया, बेटर, बहुत शानदार। आध्यात्मिक पे पड़ेगा। मंत्र योग का किसके ऊपर पड़ना है? अगेन आध्यात्मिक। लय योग का किस पे पड़ेगा?
आध्यात्मिक।
मानसिक पे, है ना।
आध्यात्मिक।
राजयोग का किस पे पड़ेगा? अगेन मानसिक पे। हठ योग का किस पे पड़ेगा? अगर देखो यम अगर कोई फॉलो कर रहा है अष्टांगा का, है ना, अहिंसा, या नियम देख लो, शौच, ये ये जो पूरी लाइन है, अहिंसा सत्यास्ते ब्रह्मचर्य परिग्रह या शौच स्वाध्याय तप संतोष ईश्वर प्रणिधान, ये सब ये किसके लिए है? ये आपके महत्व के रूप में ही तो स्थापित है। योग एक्चुअली शुरू ही महत्व से हो रहा है ना। सबसे पहले आप, अगर आप नहाए ही नहीं हो पिछले बीस दिनों से, तो आपका क्या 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 रोल है आपका समाज में? समाज तक तो क्या ही पहुंचोगे, परिवार में ही आपने बदबू फैला रखी है, है कि नहीं? तो आपको सबसे पहले ये समझना होगा कि इट स्टार्ट्स विथ यू. जब तक आप नहाएँगे नहीं तब तक शौच नाम की चीज नहीं है, योग तो बहुत बात की चीज है। और ये बहुत गलत बात है, मैं ऐसे बहुत सारे योगा टीचरों को जानता हूँ जो बिना नहाए योग कक्षा ले लेते हैं। मतलब बिना नहाए तो वो हिलना भी नहीं चाहिए अपने बेड से उतरते पहला कार्यक्रम यही हो कि वॉशरूम में जाए, चाहे कितनी ठंड पड़ रही हो, गर्म करने का सिस्टम लाइए, लेकिन नहा के जाइए। बिना नहाए कक्षा लेने का मतलब कि आप नकारात्मकता ही दे के आते। योग के महत्व में किसी भी योग को आप, और एक चीज, जब भी योग की बात हो रही हो तो आप योग के एडवोकेट बनिए, अष्टांगा के एडवोकेट मत बनिए। आप सभी लोग क्या हैं, अष्टांग के एडवोकेट बन के घूम रहे हैं।
हम्म।
किसके वकील हैं? अष्टांग योगा के। आपको लगता है कि हम लोग यार सिर्फ अष्टांगी हैं, एंड आपका सारा का सारा पैरामीटर बहुत लिमिटेड हो चुका है। अपने सोच को बृहद करना होगा। नेट में प्रश्न जब भी आएगा तो वो योग से आएगा, ना कि वो अष्टांग से आएगा। आप योग का नेट देने जा रहे हैं, ना कि अष्टांगा का नेट देने जा रहे हैं। तो ये बात अपने जहन में बिठा लीजिए कि आपको हमेशा अपना ग्राफ जो है वो बहुत विशाल बना के देखना होगा, ठीक है। और इसी विशालता के आधार पे आप इन बातों को जज कर पाएंगे, ठीक है। तो आज मैंने आपको दो टॉपिक कंप्लीट करा दिया, एक तो योग का उद्देश्य और एक योग का महत्व। अब आपसे अनुरोध ये है कि वेदों में योग के विषय में हम लोग थोड़ा और अध्ययन जारी रखेंगे। इस मीटिंग को मैं एंड करता हूँ, यानी कि ये रिकॉर्डिंग अलग सेव हो जाएगी और फिर मैं एक आपके साथ एक नया लिंक साझा कर रहा हूँ अभी आपके ग्रुप में, आप वापस उसे ज्वाइन कीजिए और हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा पहले वेदों के बारे में, फिर यो, वेदों में योग के बारे में, क्योंकि आज ही हमें ये टॉपिक भी समाप्त करना है, कल की कक्षा नहीं हुई थी तो, ठीक है। और मैं आपको जैसा पहले बता चुका हूँ कि आपसे ज़्यादा उद्देश्य मेरा क्लियर रहता है कि मेरे को क्या-क्या पढ़ाना है। आपने क्या नहीं पढ़ा वो एक अलग चीज़ है, लेकिन मुझे क्या पढ़ाना है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो अपने होमवर्क पे भी आप लोग विशिष्ट ध्यान रखिए। चलिए ज्वाइन करते हैं अगली मीटिंग।